नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Neelam. आज हम जनवरी मंथ 2021 के फोर्थ वीक के करंट अफेयर्स कंप्लीट करेंगे और इसके बाद डेट 29 जनवरी से 31 जनवरी का जो करंट अफेयर्स है उसके लिए आपका फिफ्थ वीडियो बन जाएगा। ओके, तो ये पांच वीडियो में हमने पूरा का पूरा चार वीकली वीडियो और इसमें तीन दिन ज़्यादा थे वीकली के अकॉर्डिंग, तो तीन दिन का एक अलग डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए अवेलेबल है, तो आप सभी लोग इसे जाकर देख सकते हैं। और इन वीडियो को अगर आपने मिनिमम दो बार भी अगर देख लिया तो आपका पूरा जनवरी मंथ 2021 का करंट अफेयर सॉलिड हो जाएगा। हाँ, इसके साथ एक शर्त है कि आप रेगुलर वीडियो फॉलो करते होंगे तो। ओके, चलिए तो शुरू करते हैं आज का WeeklyCurrentAffairs। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री निम्न में से कौन बन गई हैं? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा काजा कलास। ओके, काजा कलास बन गई हैं एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री। और इन्होंने किनका स्थान लिया? तो जूरी रोतास जो थे एस्टोनिया के पहले प्रधानमंत्री, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, उसके बाद बनी है काजा कलास। तो ये आपको ध्यान रखना है, यूरोप में पहला ऐसा देश है अभी वर्तमान में विश्व में पहला ऐसा देश जहां पर प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति दोनों ही क्या हैं, महिलाएं। तो वो देश कौन सा है? तो वो देश है एस्टोनिया। कौन है? एस्टोनिया है। तो ये आपको याद रखना है। ओके, और स्लोवाकिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो जुजाना कैपुटोवा बनी है। किसकी? स्लोवाकिया की। ओके, कमला हैरिस अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति और क्रम से देखिए तो 49 क्रम की पहली महिला उपराष्ट्रपति बन गई हैं। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 10,000 मीटर रेस वॉक में नेशनल अंडर 20 रिकॉर्ड निम्न में से किसके द्वारा तोड़ा गया? तो राइट आंसर होगा अमित खत्री। अमित खत्री ने नेशनल जो रेस वॉक है उसके अंडर 20 में ये इन्होंने तोड़ा है रिकॉर्ड। किसने? अमित खत्री ने। तो इन्हें आप याद रखेंगे, नाम अमित खत्री है। लियोन मॉन्डॉक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देश के 67वें ग्रैंड मास्टर बने हैं। शतरंज में दी जाती है ग्रैंड मास्टर की जो किताब है वो। और ये कहाँ से हैं? तो ये गोवा राज्य से हैं। ओके, याद रखिएगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए विश्व शतरंज दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? आपको हिंट कर देती हूँ, जुलाई मंथ में मनाया जाता है। ओके, कमेंट जरूर कीजिएगा। जिगमेट डोलमा ये लद्दाख से हैं और इन्होंने ढाका मैराथन 2020 में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो इन्होंने हासिल किया था चौथा स्थान। ओके, लद्दाख से हैं इसलिए नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 27 जनवरी 2021 को केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री किरण रिजिजू ने फिट इंडिया स्कूल वीक कार्यक्रम के किस संस्करण का समापन किया है? तो राइट आंसर होगा दूसरे संस्करण का। फिट इंडिया मूवमेंट 2019 में प्रधानमंत्री के द्वारा प्रारंभ किया गया था और इसके कई इनिशिएटिव्स जो हैं वो शुरू किए गए फिट इंडिया मूवमेंट के तहत, और उसी में से एक स्कूल लेवल पर शुरू किया गया था फिट इंडिया स्कूल वीक। तो इसका ये दूसरा संस्करण आयोजित किया गया था और इसका समापन किया है केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा अल्फा ग्लोबल नामक अंतरराष्ट्रीय संघ निम्न में से किस कंपनी के कर्मचारियों के द्वारा बनाया गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा गूगल। गूगल के जो कर्मचारी हैं विभिन्न देशों में, तो इस उन देशों के दस देशों के जो कर्मचारी हैं उनकी तेरह ट्रेड यूनियन है। ओके, दस देशों के जो दस देशों के तेरह ट्रेड यूनियन है उन्होंने मिलकर बनाया ये अल्फा ग्लोबल नामक क्या आपका अंतर्राष्ट्रीय संघ। ओके, और गूगल की जो पेरेंट कंपनी है उसका नाम क्या है? अल्फाबेट है। ओके, तो वो भी आप याद रखेंगे। ओके, नाम याद रखना किसने बनाया है, इस ग्रुप ने बनाया है। कहाँ मिलेगा इसका हेडक्वार्टर? कैलिफोर्निया यूएसए में। नेक्स्ट है, हाल ही में जलवायु परिवर्तन पर विश्व का सबसे बड़ा जनमत सर्वेक्षण निम्न में से किस संगठन के द्वारा आयोजित किया गया? तो राइट आंसर होगा हमारा यहाँ पर यूएनडीपी द्वारा, ठीक है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र विकास संघ के द्वारा विश्व के सबसे बड़े जलवायु परिवर्तन सर्वेक्षण को कंडक्ट कराया गया है। ओके, 1.2 मिलियन लोगों ने इसमें हिस्सा लिया था और विश्व के लगभग 50 देशों में इस सर्वेक्षण को करवाया गया, जिसमें चौसठ प्रतिशत लोगों ने माना कि जलवायु परिवर्तन एक विश्व स्तर पर क्या है, एक इमरजेंसी की कंडीशन है। ओके, याद रखिएगा यूएनडीपी को। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा तेजस इंटेलिजेंस उपकरण निम्न में से किस मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया? तो राइट आंसर होगा इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। कौन है मंत्री? रविशंकर प्रसाद है। और ये जो उपकरण है इसके माध्यम से क्या होगा, डाटा का कलेक्शन होगा। डाटा कलेक्शन मतलब जैसे पॉपल टोटल पॉपुलेशन में महिलाएं कितनी है, पिछड़े महिलाएं कितनी है, आर्थिक रूप से पिछड़ी महिलाएं, सामाजिक रूप से पिछड़ी जो लोग हैं, ठीक है, एजुकेशन लेवल क्या है, मतलब इस पर पूरा क्या होगा, डाटा को कंपाइल किया जाएगा इस उपकरण के माध्यम से। तो तेजस इंटेलिजेंस उपकरण, ओके, कौन इसको जारी किया है? इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के मंत्री रविशंकर प्रसाद के द्वारा इसे जारी किया गया है। तो एक अच्छा उपकरण है। आप जब मैंने आप लोगों को डेली करंट अफेयर्स में बताया कि MPPSC हो या UPSC हो या किसी भी स्टेट से जो मेंस एग्जाम होता है डिस्क्रिप्टिव, उसमें अगर ई गवर्नेंस का टॉपिक आता है तो उस ई गवर्नेंस के टॉपिक में आप इस तरीके के करंट अफेयर्स के पॉइंट को इंक्लूड कर सकते हैं, तो आपके जो आंसर राइटिंग रहेगी वो बहुत ज़्यादा रिच रहेगी। ओके, तो ये वहाँ यूज़ हो सकता है। नेक्स्ट है, हाल ही में लाला लाजपत राय की जयंती कब मनाई गई? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा इनकी जयंती मनाई गई है कब? 28 जनवरी को। ओके, 28 जनवरी को लाला लाजपत राय की जयंती मनाई गई है। और लाल बाल पाल, ठीक है, लाल मतलब लाला लाजपत राय, बाल मतलब बाल गंगाधर तिलक और पाल मतलब बिपिन चंद्र पाल, इन तीनों को हमेशा पूछा जाता है, तो आप ये याद रखेंगे लाल बाल पाल में कौन कौन शामिल है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, उड़ीसा का सबसे प्रसिद्ध और सबसे पुराना आदिवासी मेले 2021 का निम्न में से किस शहर में प्रारंभ हुआ है? तो राइट आंसर होगा उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में उड़ीसा का सबसे पुराना आदिवासी मेला। देखिए भाई, स्टेट लेवल पर जो आदिवासी मेले होते हैं वो अलग होते हैं और जो एक फरवरी का जो करंट अफेयर्स है उसमें आदि महोत्सव जो है वो अलग है ना, वो नेशनल लेवल पर है जिसका उद्घाटन किया गया है किसके द्वारा, जो हमारे वेंकैया नायडू है उनके द्वारा। ओके, और ये क्या है, स्टेट लेवल पर अलग अलग होते हैं। कौन है हमारे आदिवासी मंत्री केंद्र में? अर्जुन मुंडा है। क्या है लोकसभा क्षेत्र? झारखंड का खुंटिया है। ओके, ये आदिवासी मेला उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में आयोजित किया गया है। और भुवनेश्वर मतलब बोले तो आपका उड़ीसा की कैपिटल, उड़ीसा के सीएम कौन है? तो नवीन पटनायक हैं और राज्यपाल कौन है? गणेशी लाल है। तो ये भी आप याद रखेंगे। ओके, भीतरकनिका भी चर्चा में क्यों था? तो भीतरकनिका नेशनल पार्क यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? खारे पानी में रहने वाले मगरमच्छ पाए जाते हैं और अभी हाल ही में इनकी गणना की गई है। ओके, खंडवा ये मध्य प्रदेश का है जिला है, यहाँ पर ओमकारेश्वर बांध है और ओमकारेश्वर बांध के जलाशय में ही बनाया जा रहा है विश्व का सबसे बड़ा 600 मेगावाट का तैरता हुआ सोलर प्लांट। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस शहर के बच्चों के लिए एक नाव पुस्तकालय बोट लाइब्रेरी बनाया गया? तो राइट आंसर होगा पश्चिम बंगाल के शहर कोलकाता के लिए। इस तरीके की ये बोट लाइब्रेरी है, यहाँ पर आपको पुस्तकें पढ़ने को मिलेंगी और साथ ही फ्री तीन घंटे का जो ट्रिप रहेगा इसमें आपको वाईफाई भी प्रदान किया जाएगा। अब इससे रिलेटेड एक और पॉइंट याद रखना, कोलकाता में ही जो छोटी ट्रेन चलती थी, बस की, बस जैसी ट्रेनें जो चलती हैं उनको क्या बोला जाता है? ट्रम्प बोला जाता है ना। ट्रम्प जो है, ट्रम्प लाइब्रेरी, ये भी कोलकाता में ही प्रारंभ की गई थी। ओके, तो ये दोनों पॉइंट आप याद रखेंगे। तिरुवनंतपुरम ये क्यों था चर्चा में? यहाँ पर देश की सबसे युवा 21 वर्षीय मेयर मिली है। देश की सबसे युवा व्यक्ति कौन बनी है? वो मेयर आर्या राजेंद्रन बनी है। ओके, मैसूर ये कर्नाटक का है, यहाँ पर अशोकपुरम में देश का पहला चंदन संग्रहालय बनाया गया है। और अल्लापुझा ये कहाँ का जिला है? तो ये केरल का है और यहाँ पर क्या स्थापित किया गया है? देश का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय स्थापित किया गया है। तो सभी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा अंतर्राष्ट्रीय होलोकॉस्ट स्मरण दिवस कब मनाया गया? तो प्रतिवर्ष 27 जनवरी को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय होलोकॉस्ट स्मरण दिवस और इसे मनाता है कौन? यूएनओ। यूएनओ के द्वारा इसे 2005 से मनाना प्रारंभ किया गया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो जूइस लोग थे उन्हें हिटलर के द्वारा कैंपों में रखा गया और बड़े स्तर पर उनकी मृत्यु हुई इन कैंपों में। ओके, उन्हें मारा गया। तो ये दिवस किसके द्वारा मनाया जाता है? यूएनओ के द्वारा। और इस वर्ष 2021 में यूएनओ और यूनेस्को मिलकर जो 1.5 मिलियन बच्चों उसमें मारे गए थे तो उनकी याद में उनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण कार्यक्रमों को आयोजित करेंगे विश्व स्तर पर। तो ये भी आप याद रखेंगे।
हाल ही में धर, सिख धर्म के दसवें गुरु गोविंद सिंह की 20 जनवरी 2021 को कौन सी जयंती मनाई गई? तो राइट आंसर होगा तीन सौ चौवनवीं जयंती इनकी मनाई गई है। ओके, और जो आपको पटना साहिब में इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था, ठीक है, गुरु गोविंद सिंह का। 125वीं जयंती हम किस किस की मना रहे हैं? तो 125वीं जयंती हम मना रहे हैं सुभाष चंद्र बोस की मना रहे हैं। ओके, और 23 जनवरी जो इनका जन्मदिन है उसको हम मना रहे हैं पराक्रम दिवस के रूप में, पहली बार मनाया गया इसलिए इंपॉर्टेंट है। और सुभाष चंद्र बोस के नाम पर ही कालका हावड़ा जो मेल ट्रेन थी उसका नाम कर दिया नेताजी एक्सप्रेस। और सुभाष चंद्र बोस के नाम पर ही जो आपदा प्रबंधन, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिया गया है। तो ये इतने पॉइंट सुभाष चंद्र बोस जी से आप याद रखेंगे। और कहाँ हुआ था इनकी जयंती पर पराक्रम दिवस का आयोजन? कोलकाता के विक्टोरिया मेमोरियल में हुआ था। और वहीं पर निर्भीक सुभाष प्रदर्शनी भी आयोजित की गई थी और प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा सुभाष चंद्र बोस के ऊपर ही डाक टिकट भी जारी किया गया था। तो सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा गोड़ेवारा चिड़ियाघर का नाम बदलकर बाल ठाकरे चिड़ियाघर कर दिया गया। यह कहाँ स्थित है? तो ये नागपुर में स्थित है और अभी चर्चा में इसलिए आया, बाल ठाकरे नाम तो किया ही गया है। साथ ही जो सीएम है कर्नाटक महाराष्ट्र के उद्धव ठाकरे, उनके द्वारा 26 जनवरी को इंडियन सफारी यहाँ पर शुरू की गई है। इंडियन सफारी 2021 नाम से सफारी शुरू की गई है, इसलिए भी ये चर्चा में है। कौन है मुख्यमंत्री? तो उद्धव ठाकरे। और यहाँ के जो सीएम है वो कौन है? भगत, सॉरी राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी, जो कहाँ के राज्यपाल भी हैं? गोवा के भी हैं। तो ये भी आप याद रखेंगे। और पुणे क्यों चर्चा में था? तो पुणे में है सीरम इंस्टीट्यूट का मुख्यालय। ओके, अभी इसमें आग लग गई थी इसलिए भी ये चर्चा में था। और सीरम इंस्टीट्यूट ने एक और कोविकल नामक एक और वैक्सीन तैयार की है, उसे भी मंजूरी मिलने वाली है, तो इसलिए पुणे को भी आप याद रखेंगे। मुंबई क्यों चर्चा में था? तो मुंबई वर्ष 2020 में देश का पहला ऐसा शहर बना था जहां पर ट्रैफिक सिग्नल पर महिला आकृति भी बनाई गई थी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहे संयुक्त राष्ट्र महासभा ने कितने देशों के वोटिंग राइट्स समाप्त करने का निर्णय लिया? तो राइट आंसर होगा सात देशों के। क्यों किया गया है? भाई देखिए, जो यूएनओ है एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है और इसे रन करने के लिए, चलाने के लिए फंड की आवश्यकता चलती पड़ती है। तो ये फंड कौन प्रोवाइड करते हैं? तो जो इसके मेंबर कंट्रीज है वही इसे फंड प्रोवाइड करते हैं, जिससे इसकी सारी गतिविधियां पूरी होती हैं। लेकिन जो ये सात देश है इसमें ईरान, नाइजर, ओके, कांगो, दक्षिण सूडान, कांगो और अफ्रीकन जो है, इस तरीके के सात कंट्रीज जो हैं, इन्होंने क्या करा है, यूएनओ को कोई फंड नहीं दिया है, इसलिए इनके वोटिंग राइट्स, चुनाव वोट डालने का इनका अधिकार समाप्त कर दिया गया है। ठीक है, जनरल महासभा के द्वारा। जो यूएनएससी है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इसमें टोटल कितने मेंबर हैं? तो मेंबर हैं इसमें परमानेंट मेंबर की संख्या पाँच होती है, नॉन परमानेंट मेंबर की संख्या दस होती है, टोटल रहते हैं इसमें पंद्रह member. Okay, non permanent member में भारत चुना गया है 2021 से 2023 तक इसका मेंबर, और ये तीन कमेटियों का मेंबर भी बना है। ठीक है, एक है आपका तालिबान संगठन जो है, तो आतंकवाद टेररिज्म पर जो संगठन है, इनकी क्या बनी है, भारत को अध्यक्षता मिली है, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस संगठन के द्वारा स्वयं को कस्टमाइज्ड मर्चेंडाइज लॉन्च करने का निर्णय लिया गया है? कस्टमाइज्ड मर्चेंडाइज का मतलब होता है कि भाई अब इसरो, कौन ने करा? इसरो ने। अब इसरो की टी शर्ट्स आपको मिलेंगी ऑनलाइन, इस, इस, इसरो के जो मग होते हैं चाय पीने वाले वो मिलेंगे। ओके, और भी जो एसेसरीज हैं उसको जैसे इसरो बॉटल अपने लॉन्च करेगा तो उस पर किसका लोगो होगा? इसरो का लोगो होगा। जैसे नासा भी चलाता है, जाक्सा चलाता है, ठीक है, सी एन एस चलाता है, तो इस सभी तरीके की जो स्पेस ऑर्गेनाइजेशन है अलग अलग कंट्रीज की, ये अपने आप को कस्टमाइज मर्चेंडाइज के रूप में पहले ही लॉन्च कर चुकी हैं। अब इसरो भी करेगा, जिससे आपको फ्यूचर में इस तरीके की टी शर्ट्स वगैरह मार्केट में देखने को मिलेंगी। ओके, जिससे इसरो का क्या होगा, रेवेन्यू बढ़ेगा। कौन है इसरो के जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं? तो के सिवान है। ओके, याद रखना के सिवान। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, हाँ चलिए नेक्स्ट देखते हैं आगे। हाल ही में निम्न में से कौन सा राज्य पहला राज्य बन गया है जहां फाइटर प्लेन की लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए एक्सप्रेस वे पर दो एयर स्ट्रिप निर्मित की गई है? तो राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के लखनऊ गाजीपुर जो एक्सप्रेस वे है इस पर दो एयर स्ट्रिप बनाई गई हैं। इससे पहले भी लखनऊ आगरा जो एक्सप्रेस वे पर है उस पर एक एयर स्ट्रिप बनाई गई थी। मतलब यहाँ पर फ्यूचर में क्या होगा, फाइटर प्लेन उतारे जा सकते हैं इन एक्सप्रेस वे पर। ओके, याद रखना एक्सप्रेस वे का नाम। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस भारतीय सशस्त्र बल के द्वारा राजस्थान के पश्चिम में अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर के पास ऑपरेशन सर्द हवा चलाया गया? तो राइट आंसर होगा बीएसएफ। बीएसएफ के द्वारा 21 से 27 जनवरी 2021 के मध्य ये ऑपरेशन चलाया गया, क्योंकि यहाँ घना कोहरा होता है और उस समय पाकिस्तान की तरफ से, चाइना की तरफ से जो घुसपैठिए होते हैं उनकी संभावना बढ़ जाती है, ठीक है, जासूसों के आने की, तो उसके लिए ये ऑपरेशन चलाया गया था। बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल कौन है? राकेश अस्थाना। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, हाल ही में a text book urban planning and geography नामक पुस्तक निम्न में से किसने लॉन्च की? तो राइट आंसर होगा हमारे उपराष्ट्रपति कौन है? वेंकैया नायडू, राज्यसभा के उपसभापति, इनके द्वारा ये लॉन्च की गई है। इसके लेखक कौन है? तो लेखक हैं समीर शर्मा। कौन है? समीर शर्मा। जब देखिए राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, किसी देश, किसी राज्य के मुख्यमंत्री या राज्यपाल जब बुक्स को लॉन्च करते हैं तो वो बुक्स इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, पूछने योग्य हो जाती हैं। ओके, तो ये आप याद रखिएगा। किसकी बुक है ये? समीर शर्मा की। लॉन्च किसने किया? वेंकैया नायडू जी के द्वारा लॉन्च की गई है। राजनाथ सिंह, इन्होंने डॉक्टर कृष्णा सक्सेना की अ बुके ऑफ फ्लावर को लॉन्च किया था। ओके, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में इक्यावनवे भारतीय फ़िल्म फेस्टिवल में निम्न में से किस फ़िल्म ने गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है? तो डेनमार्क की फ़िल्म है ये इन टू दी डार्कनेस, इसके द्वारा जीता गया है गोल्डन पीकॉक अवार्ड इक्यावनवे भारतीय फ़िल्म फेस्टिवल में। ओके, और पार्टिकल्स इसने जीता था 2019 में गोल्डन पीकॉक अवार्ड और डॉन बास इसने जीता था 2018 में गोल्डन पीकॉक अवार्ड। तो इन तीनों ही फ़िल्मों को आप याद रखेंगे। इसका आयोजन कहाँ हुआ? तो इसका आयोजन हुआ था सोलह से चौबीस जनवरी के मध्य, कहाँ पर? गोवा में हुआ था। फोकस्ड कंट्री कौन सा था इस फ़िल्म फेस्टिवल में? तो बांग्लादेश इसमें फोकस्ड कंट्री था। ओके, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में विभिन्न पद्म पुरस्कारों का वितरण किया गया। इस वर्ष कितने पद्म विभूषण पुरस्कार दिए गए? मैं यहाँ पूछा जा रहा है पद्म विभूषण। ओके, ये ध्यान से देखिए। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? सात दिए गए पद्म विभूषण और पद्म भूषण दिए गए दस, पद्मश्री दिए गए एक सौ दो और टोटल कितने हो गए? एक सौ उन्नीस। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है एम्फेक्स 21 संयुक्त सैन्य अभ्यास 21 से 25 जनवरी के मध्य संपन्न हुआ, जिसमें निम्न में से कौन शामिल नहीं था? राइट आंसर होगा उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ नहीं पूछा जा रहा है, नहीं था, तो भाई ये तीनों तो शामिल थे, तो इनमें से क्या राइट आंसर क्या होगा? उपरोक्त में से कोई नहीं। ओके, नहीं नहीं है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। इस तरीके के जब क्वेश्चन आते हैं तो बच्चे जनरली रॉन्ग आंसर करके आ जाते हैं। ओके, तो राइट आंसर है ये सभी शामिल थे। कहाँ पर हुआ? अंडमान निकोबार में आयोजित हुआ था। ये संयुक्त सैन्य अभ्यास था जिसमें तीनों सशस्त्र बल शामिल हुए थे, भारतीय जल सेना, स्थल सेना और वायु सेना। ओके, याद रखिएगा। इसी तरीके से एक अभ्यास हुआ था अंडमान निकोबार में ही, कवच। ओके, तो कवच जो अभ्यास था उसमें कौन कौन शामिल था? इसमें आर्मी थी, नेवी थी और आपकी एयरफोर्स भी थी, और इसके साथ ही थे भारतीय तट रक्षा बल। कौन? भारतीय तट रक्षा बल भी इसमें शामिल था। ओके, याद रखना। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस संगठन के द्वारा ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 जारी किया गया? तो राइट आंसर होगा जर्मन वॉच। जर्मन का, जर्मनी का एक संगठन है ये जर्मन वॉच, जिसने climate, global climate risk index 2021 जारी किया है। और इसके अनुसार अब देखिए यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क रिपोर्ट जो है, ठीक है, ये इंडेक्स है जर्मन वॉच ने जारी किया, और जो रिपोर्ट है वो किसने जारी की है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी की गई है। ओके, कंफ्यूज मत होना। इंडेक्स जर्मन वॉच ने जारी किया और इसके अनुसार ये लिस्ट उन देशों की बनाई गई जहाँ पर क्या है क्लाइमेट जो वो है आपका रिस्क, ठीक है, जलवायु परिवर्तन से सबसे अधिक खतरा वाले जो देश है उनकी लिस्ट बनाई गई है। और इसमें नंबर वन पर है कौन सा आपका देश? मोजाम्बिक। ओके, कौन सा है? मोजाम्बिक है इसमें सबसे ज्यादा खतरे वाला देश। और भारत का स्थान कौन सा है? सातवां है। मतलब ग्लोबल जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है उसमें सबसे ज्यादा रिस्क वाले कंट्रीज में हमारा नंबर कौन सा है? सातवां है। ओके, याद रखना किसने जारी की है? जर्मन वॉच के द्वारा जारी की गई है। और ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क रिपोर्ट 2021 का सोलहवां एडिशन ये किसने जारी किया? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में Indian counselling of medical research, okay, इसने वैक्सीन डेवलपमेंट जो होता है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है ये। National centre for disease informatics and research, इसकी स्थापना किस दिन की गई थी? तो राइट आंसर था 25 जनवरी 2010 को, और 25 जनवरी 2021 को ये अपने 10 वर्ष पूर्ण होने का मना रहा है। ओके, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसकी स्थापना आप याद रखेंगे क्योंकि कोविड वैक्सीन जो विकसित की गई है देश में उस समय इसका नाम बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था। ओके, आईसीएमआर का। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा जलियांवाला बाग शताब्दी स्मारक पार्क स्थापित किया जाएगा, उसकी आधारशिला रखी गई? तो राइट आंसर होगा पंजाब। पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? अमरिंदर सिंह। इनके द्वारा कहां पर? अमृतसर में क्या बनाया जा रहा है? जलियांवाला बाग शताब्दी स्मारक पार्क स्थापित किया जा रहा है। ओके, तो ये अमृतसर में हुई थी घटना। ओके, जलियांवाला बाग की कब हुई थी? 13 अप्रैल 1919 को हुई थी। ओके, तो 1919 तो ये क्या हुआ, 100 वर्ष हो गए इसके पूरे। तो इस शताब्दी समारोह को मनाते हुए इसके लिए क्या बनाया जा रहा है? ये पार्क स्थापित किया जा रहा है। इस जलियांवाला बाग हत्याकांड में लगभग सरकार के द्वारा, ब्रिटिश सरकार के जो आंकड़े 379 लोगों की मृत्यु हुई थी। ओके, जनरल ओडायर के द्वारा इस पर क्या चला दिया गया था? बंदूकें चलवा दी गई थी। और रविंद्रनाथ टैगोर, गुरु रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा इस हत्याकांड के बाद क्या करा था उन्होंने? अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी जो उन्हें ब्रिटिश सरकार के द्वारा दी गई थी। तो ये इतने पॉइंट आप इस क्वेश्चन से याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में निम्न में से किस संगठन के द्वारा भारत की जीडीपी वृद्धि दर वित्तीय वर्ष 2021 में 11.5 परसेंट रहने का अनुमान व्यक्त किया गया? तो राइट आंसर होगा मुद्रा कोष। ओके, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष या आईएमएफ के द्वारा यह अनुमान व्यक्त किया गया कि 11.5 परसेंट की ग्रोथ करेगी। और जो भारत का आर्थिक सर्वेक्षण है उसमें भी 11.11 परसेंट की वृद्धि दर बताई गई है, तो वो भी आप याद रखेंगे। आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा संगठन, इसमें टोटल कितने मेंबर है भाई वर्तमान में? तो वर्तमान में याद रखिएगा 190 मेंबर हैं। जो वर्ल्ड बैंक के मेंबर होते हैं वही आईएमएफ के मेंबर बनते हैं। ओके, इन दोनों में ये कनेक्शन है। मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है आईएमएफ की? तो क्रिस्टीना जॉर्जिया है। और चीफ इकोनॉमिस्ट ऑफिसर कौन है यहाँ पर? तो ये है गीता गोपीनाथ। कौन है? गीता गोपीनाथ। हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा आईएमएफ का? वॉशिंगटन डीसी में मिलेगा। ओके, ये यूनाइटेड नेशन के अंतर्गत ही काम करता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा ग्रीन टैक्स निम्न में से किस मंत्रालय के द्वारा लगाया जाएगा? सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा प्रदूषण को कम करने के लिए क्या किया जा रहा है? जो आठ साल पुराने सार्वजनिक वाहन हैं, ओके, उन पर टैक्स लगाया जाएगा, ग्रीन टैक्स। क्या रहेगा ये? ग्रीन टैक्स। और जो पर्सनल व्हीकल होते हैं वो पंद्रह साल अगर पुराने हैं तो उन पर भी लगेगा ये नया ग्रीन टैक्स। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। कौन है मंत्री? नितिन गडकरी हैं, सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री, और इसके साथ ही एमएसएमई मंत्री भी यही हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के द्वारा कोविड 19 के संकट के कारण अपने पद से इस्तीफा दे दिया? देखिए बहुत ज्यादा स्थिति बिगड़ गई है कहाँ पर? इटली में। और इटली के प्रधानमंत्री हैं जो ग्वेसे कॉन्ते, ग्वेसे कॉन्ते, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। ओके, और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं सर सार्जियो, उन्होंने इनका इस्तीफा कबूल भी कर लिया। इनके साथ ही एक और जो राष्ट्रपति हैं, ठीक है, उन्हें आप प्रधानमंत्री, उन्हें आप याद रखेंगे कौन? मंगोलिया के प्रधानमंत्री। मंगोलिया के प्रधानमंत्री ने भी कोविड नाइन्टीन के कारण अपने पद से इस्तीफा दे दिया। क्या नाम है उनका? खुरल सुख है। क्या है? खुरल सुख। ओके, इटली की कैपिटल क्या है? रोम है। और करेंसी क्या है यहाँ की? यूरो है। ओके, और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना, जो यूनेस्को है उसकी सबसे ज्यादा साइट्स अगर आपको विश्व में कहीं मिलेंगी किसी देश में, तो वो कहाँ मिलेंगी? इटली में मिलेंगी। क्लियर है, याद रखना। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब मनाया गया? तो राइट आंसर होगा 26 जनवरी को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया जाता है। वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी स्थापना कब हुई थी भाई? तो 1953 में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में वर्ल्ड कस्टम जो ऑर्गेनाइजेशन है इसमें मेंबर कंट्रीज की संख्या 179 है। कितनी है? 179। हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? हेडक्वार्टर आपको मिलेगा बेल्जियम की कैपिटल ब्रुसेल्स में, ब्रुसेल्स बेल्जियम। ओके, तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, याद रखना। 24 जनवरी को हमने क्या मनाया? राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया था। 25 जनवरी को हमने नेशनल वाटर्स डे मनाया और 25 जनवरी को ही नेशनल टूरिज्म डे भी मनाया था। ओके, 26 जनवरी को हमने रिपब्लिक डे मनाया और 26 जनवरी को ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस। 10 जनवरी को क्या मनाया गया? विश्व हिंदी दिवस मनाया गया। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने अपने कुछ राष्ट्रीय स्तर के प्रमुख सर्वेक्षणों को किस वर्ष तक पूरा करने की योजना बनाई और इसकी इन्होंने घोषणा की थी? तो वर्ष 2024 तक इन्हें पूर्ण करने की घोषणा की गई है भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के द्वारा। ओके, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का मुख्यालय आपको कहाँ मिलेगा? याद रखिएगा कलकत्ता में इसका मुख्यालय है। ओके, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ इक्यावन में। किसने की थी? थॉमस ऑलहॉम ने की थी। थॉमस ऑलहॉम के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और ये किसके अंतर्गत काम करता है? तो ये काम करता है सर्वे ऑफ इंडिया के अंतर्गत। सर्वे ऑफ इंडिया के अंतर्गत ये काम करता है। और सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1767 में, 1767 में। ओके, याद रखना इसके पांच क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं सर्वेक्षण के। तो ये कहाँ कहाँ पर है? लखनऊ, जयपुर, नागपुर, हैदराबाद, शिलोंग और कोलकाता। ओके, तो ये भी आप याद रखिए, कभी-कभी क्षेत्रीय कार्यालय पूछे जा सकते हैं। और भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ये है किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? खनन मंत्रालय के अंतर्गत आता है, खनन मंत्रालय। ओके, नेक्स्ट, हाल ही में निम्न में से किस, किसे सर्वोत्तम जीवन रक्षा जीवन रक्षा पदक दिया गया मरणोपरांत? तो राइट आंसर होगा मोहम्मद मोहसिन को। किन को मिला है? मोहम्मद मोहसिन को। कोई भी व्यक्ति ऑन ड्यूटी या ऑफ ड्यूटी जब अपने जीवन की परवाह ना करते हुए दूसरों के जीवन को बचाता है तो उसे दिया जाता है ये पदक। ओके, तो ये तीन श्रेणियों में होता है, सर्वोत्तम जीवन जीवन रक्षा पदक, उत्तम जीवन रक्षा पदक और उच्चतम जीवन रक्षा पदक। ओके, याद रखना। इसके अदर ऑप्शन भी इंपॉर्टेंट है। रवि गायकवाड़, इन्हें मिला है नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। संजय सिंह, इन्हें दो वर्ष 2020 के अंतर्राष्ट्रीय गांधी अहिंसावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। सुमित्रा महाजन, इन्हें वर्ष 2021 में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ओके, नेक्स्ट है, हाल ही में कर्नल संतोष बाबू को मरणोपरांत निम्न में से कौन सा वीरता पुरस्कार दिया गया? तो वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड, मतलब युद्ध के समय दिए जाने वाले गैलेंट्री पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया महावीर चक्र के द्वारा। तो जो संतोष बाबू हैं ये गलवान घाटी में हमारे जो 20 जवान शहीद हुए थे उन्हीं में से एक थे। मतलब देखिए भाई, इन्हें अगर वॉर टाइम गैलेंट्री अवार्ड दिया गया है तो भले सरकार चाइना के खिलाफ कुछ खुलकर नहीं बोलती है, कुछ मजबूरियां होती हैं, समझना पड़ेगी आपको सरकार की। तो वहां पर आप ये चीज़ समझ सकते हैं कि चाइना की जो इंडिया है इनकी तरफ से ये सीधा मैसेज दिया गया है चाइना को कि अगर वो इंसिडेंट हुआ था तो इंडिया ने उसे क्या माना है, इंडिया ने उसे युद्ध ही माना है। ओके, शांति काल में नहीं दिया जाता है ये, कब दिया जाता है? युद्ध काल में। तो इन्हें मिला है कौन सा? महावीर चक्र मिला है। कहाँ से हैं ये? तो ये तमिलनाडु से थे संतोष बाबू। ओके, याद रखिएगा। हाल ही में निम्न में से किस राज्य के द्वारा एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम अभियान शुरू किया गया? तो राइट आंसर होगा राजस्थान। राजस्थान सरकार के द्वारा ये पौधा प्रोग्राम लॉन्च किया जिससे एनवायरनमेंट के साथ साथ बालिका के जो लिंग अनुपात है उसको बढ़ावा देना, भ्रूण हत्या को रोकना और बच्ची के जन्म के प्रति सकारात्मकता पैदा करने के लिए लोगों में ये क्या किया गया, अभियान शुरू किया गया। कौन है राजस्थान के मुख्यमंत्री? अशोक गहलोत हैं। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा उद्यम सारथी ऐप निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया? तो राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश सरकार। उत्तर प्रदेश सरकार इकहत्तरवें अपने जो 24 जनवरी को इन्होंने अपना स्थापना दिवस मनाया उत्तर प्रदेश ने, इकहत्तरवें स्थापना दिवस के अवसर पर जो राज्य के युवा हैं उन्हें स्वयं का उद्योग स्थापित करने के लिए या जॉब सर्च करने के लिए ओके ये ऐप तैयार किया गया है। तो इसके माध्यम से जो युवा हैं वो स्वरोजगार का सृजन कर सकेंगे, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और जॉब की इंफॉर्मेशन इस ऐप के माध्यम से उन्हें मिलेगी। तो ये जो ऐप है ये किसके तहत लाया गया है? ये योजना थी one district one product. Okay, one district one product जो योजना थी उसी के अंतर्गत इस ऐप को लॉन्च किया गया है। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं।
हाल ही में चर्चा में रही द इनइक्वालिटी वायरस रिपोर्ट निम्न में से किसके द्वारा जारी की गई? तो ऑस्ट्रेलिया का ये एक ऑर्गेनाइजेशन है ऑक्सफैम, ओके, इसके द्वारा ये जारी की गई है और इसमें बताया गया कि कोविड नाइन्टीन की वजह से क्या हुआ है, लोगों में अमीर और अमीर हो गए हैं, गरीब और ज़्यादा गरीब हो गए हैं। तो ये रिपोर्ट इसमें दर्शाई गई है। ओके, किसमें? ऑक्सफैम इंटरनेशनल की रिपोर्ट में। क्या रिपोर्ट जारी करता है Oxfam? The inequality virus report. World Economic Forum की क्या आई थी रिपोर्ट, अभी हम लोगों ने पढ़ा था क्लाइमेट रिस्क रिपोर्ट, ठीक है, world global climate risk risk report दो, उसका सोलहवां एडिशन लाया था कौन? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है। और रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये कौन, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा कौन सी रिपोर्ट जारी किया जाती है? वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स, ओके, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण 2021 से सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर होगा जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को भारत सरकार के द्वारा भारत और जापान के रिश्तों को मजबूती प्रदान करने के लिए इस अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया। वर्तमान में कौन है जापान के प्रधानमंत्री? तो ये हैं योशिहिदे सुगा। योशिहिदे सुगा। अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे पूर्व डोनाल्ड ट्रंप, उनके द्वारा ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान, फ्रांस के जो राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री हैं वर्तमान में, उन्हें क्या दिया गया था? लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड से सम्मानित किया गया था। तो उसमें शिंजो आबे को भी सम्मानित किया गया था। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न भारत और चीन के सैनिकों के मध्य सिक्किम में किस क्षेत्र में झड़प हुई है? तो देखिए सिक्किम, ये जो झड़प हुई थी ये हुई थी सिक्किम के नाकुला में। इसे कंफ्यूज मत कीजिएगा नाथुला से, क्योंकि नाकुला पास भी है, नाथुला भी है, जेलेपला भी है, तीनों जो पास हैं, ये जो दर्रे हैं ये आपको सिक्किम में ही मिलेंगे। तो यहाँ पर जो झड़प हुई है इसमें भारत के जो सैनिक हैं, चीन के इसमें बाईस बीस सैनिक घायल हुए हैं और भारत के चैन चार सैनिक इसमें घायल हुए थे। तो इसलिए ये जो नाकुला पास है ये चर्चा में आ गया था। ओके, और चीन इस क्षेत्र में बड़े स्तर पर अपने निर्माण कार्य कर रहा है और खुद को मजबूती प्रदान कर रहा है। हमें भी इस क्षेत्र में निर्माण कार्य करना चाहिए, जिससे क्या होगा कि जो नॉर्मल मतलब जो आ, बोलते हैं युद्ध के टाइम पर जो सिविलियंस है उन पर हमला नहीं होता। तो ये जो सिविलियंस वाले एरिया हैं इन्हें हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, बड़े स्तर पर डेवलप करना पड़ेगा। ओके, जबकि हमारी सेना द्वारा या भारत सरकार की नीति क्या रही है, जो सीमावर्ती क्षेत्र है वहां पर डेवलपमेंट अगर आप देखेंगे तो डेवलपमेंट का स्तर उतने बड़े स्तर पर नहीं होता है जैसा चीन ने करा है। ओके, तो याद रखिएगा। ओके, ये यांगलाप जो दर्रा है ये कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में 25 जनवरी 2021 को निम्न में से किस राज्य के द्वारा अपना 50वां स्थापना दिवस मनाया गया? राइट आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। 25 जनवरी 2021 को हिमाचल प्रदेश ने अपना कौन सा पचासवां स्थापना दिवस मनाया। ये देश का अट्ठारहवां राज्य बना था। कौन सा बना था? अट्ठारहवां राज्य। ओके, ये क्रम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट होता है। कब बना था ये? 25 जनवरी 1971 को बना था, देश का अट्ठारहवां राज्य। कौन सा? हिमाचल प्रदेश। ओके, और इस अपने स्थापना दिवस के अवसर पर हिमाचल प्रदेश के सरकार के द्वारा अपने राज्य कर्मचारियों का जो डीए है उसमें पाँच परसेंट की वृद्धि भी की गई है, याद रखना। हाल ही में निम्न में से किस स्पेस कंपनी के द्वारा इसरो के रिकॉर्ड फरवरी 2017 के 104 सैटेलाइट एक साथ लॉन्च करने के रिकॉर्ड को हाल ही में तोड़ा गया? तो राइट आंसर होगा स्पेस एक्स। स्पेस एक्स किसकी कंपनी है भाई? तो ये कंपनी है एलन मस्क की, और इन्होंने एक साथ अपने कौन से रॉकेट फॉल्कन 9 रॉकेट से नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है और 143 जो छोटे उपग्रह हैं उन्हें एक साथ लॉन्च किया है। तो ये आप याद रखिएगा और इसरो का रिकॉर्ड भी याद रखिएगा। अब देखते हैं इसरो इसके आगे कितने सैटेलाइट लॉन्च करता है एक साथ। जाक्सा कहाँ की स्पेस कंपनी है? जापान की है। नासा यूएसए की है। स्पेस एक्स ये प्राइवेट कंपनी है यूएसए की, और सीएनएस कहाँ की है? तो ये है चाइना की स्पेस कंपनी। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस मंत्रालय के द्वारा हाल ही में आदिवासी श्रमिकों के लिए श्रम शक्ति पोर्टल लॉन्च किया गया? तो राइट आंसर होगा केंद्रीय जनजातीय मंत्री जो है अर्जुन मुंडा, इनके द्वारा गोवा में श्रम शक्ति पोर्टल को लॉन्च किया गया था। जो प्रवासी श्रमिक हैं उनकी शिक्षा, उनके स्वास्थ्य और उनके स्वास्थ्य संबंधी जो रहन सहन की परिस्थितियां हैं और उनके स्वास्थ्य बीमा से संबंधित इस श्रम शक्ति पोर्टल पर कार्य किया जाएगा। ओके, याद रखना। नेक्स्ट है, आ, हाँ, जनजाति मंत्रालय से आपको एक और पॉइंट याद रखना है। इन्हें स्कॉच चैलेंज जो अवार्ड है, ठीक है, स्कॉच चैलेंज अवार्ड किसके क्षेत्र में इनको मिला है? मतलब ई गवर्नेंस के क्षेत्र में। किसको? जनजाति मंत्रालय को। लगातार दूसरे वर्ष मिला है इन्हें ये अवार्ड, स्कॉच चैलेंजर अवार्ड। और जो हमारा केंद्रीय पंचायती राज्य मंत्रालय, जिसके मंत्री कौन है केंद्र में? नरेंद्र सिंह तोमर है, जो वर्तमान में हमारे कृषि मंत्री भी हैं। तो ये जो आ, इनको किस मिले मिला था पंचायती राज्य मंत्रालय को? तो पारदर्शिता की श्रेणी में स्कॉच चैलेंजर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। क्लियर है, याद रखना। हाल ही में उत्तराखंड राज्य का पहला बाल मित्र थाना निम्न में से किस पुलिस थाने में स्थापित किया जाएगा? तो ये उत्तराखंड का पहला, मतलब बच्चों के लिए, ओके, तो ये बाल मित्र थाना स्थापित किया जाएगा डालनवाला पुलिस थाना में। कहाँ पर? डालनवाला पुलिस थाना देश का और उत्तराखंड का पहला क्या बन गया है? बाल मित्र पुलिस थाना बन गया है। नोंगपोक सेकमाई ये मणिपुर के थोबल जिले का है और गृह मंत्रालय के द्वारा नवंबर दिसंबर 2020 में जो लिस्ट जारी की गई थी बेस्ट टॉप टेन थानों की, तो उसमें ये टॉप पर था, ओके, मणिपुर का। दूसरे स्थान पर था आंध्र प्रदेश का सुरमंगलम थाना और तीसरे स्थान पर था खारसैंग पुलिस स्टेशन। तो ये भी आप याद रखना।
स्वतंत्र भारत के स्वतंत्रता के पश्चात भारत के देश का पहला, ठीक है, कागज रहित बजट निम्न में से किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाएगा? तो राइट आंसर होगा निर्मला सीतारमण। ओके, ये फुल टाइम हमारी क्या रही है, वित्त मंत्री रही है निर्मला सीतारमण। और अब क्या हो गया है, एक ऐप लॉन्च किया गया है यूनियन बजट। ओके, तो अब सभी मंत्रियों के पास क्या होगा, टैबलेट होगा और टैबलेट पर उनके पास जो यूनिट यूनियन बजट है उसकी सारी इंफॉर्मेशन होगी। तो ये क्या बन गया है, देश का पहला कागज रहित बजट लेकर आई है केंद्र सरकार। ओके, तो याद रखना पहली बार लाया गया है इन्हें तो। और अनुराग ठाकुर कौन है, केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री हैं। आर के शंखमुख चेट्टी ये देश के पहले वित्त मंत्री थे, पहले वित्त मंत्री थे, इसलिए याद रखना। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में संस्थागत श्रेणी में निम्न में से किस संस्थान को सुभाष चंद्र बोस आपदा पुरस्कार 2021 से चुना गया? तो राइट आंसर होगा SEEDS organisation, sustainable environment ecology development society को चुना गया है सुभाष चंद्र बोस आपदा पुरस्कार 2021 के लिए। और व्यक्तिगत श्रेणी में ये पुरस्कार किसे मिला था? तो वीरेंद्र जो हैं, वीरेंद्र भंडारी, वीरेंद्र चौधरी भंडारी को ये अवार्ड मिला था व्यक्तिगत श्रेणी में। ओके, याद रखना जो ऑर्गेनाइजेशन के श्रेणी में है तो इन्हें मिलेगा इक्यावन लाख रुपए का पुरस्कार और व्यक्तिगत श्रेणी में दिया गया है या आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में पांच लाख का पुरस्कार। क्लियर है, याद रखना। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रही चिंतन बैठक का आयोजन निम्न में से किस मंत्रालय के अंतर्गत किया गया? तो बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय के द्वारा गुजरात में किया गया है इस चिंतक बैठक, चिंतन बैठक का आयोजन। और कौन है हमारे केंद्रीय बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय के मंत्री? तो ये है मनसुख मांडविया, मनसुख मांडविया। ओके, याद रखना। नेक्स्ट है, निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा 26 जनवरी 2021 से अपने राज्य में जेल पर्यटन प्रारंभ किया जा रहा है? तो राइट आंसर होगा महाराष्ट्र सरकार। महाराष्ट्र की यरवदा जेल में यहाँ पर गांधी जी, सरोजनी नायडू, अंबेडकर, सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे महान स्वतंत्रता सेनानियों ने इस जेल में क्या किया है, कुछ समय अंग्रेजों के समय जेल में बिताया। तो इसलिए लोगों को इससे जोड़ने के लिए, पर्यटन को नई दिशा देने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने जेल टूरिज्म प्रारंभ किया। इससे पहले जेल टूरिज्म प्रोजेक्ट दिल्ली सरकार द्वारा पहले ही लाया जा चुका था और अब ये कौन लाई है, महाराष्ट्र सरकार। ओके, याद रखना। हाल ही में one question that can save your life book किसके द्वारा लिखी गई है? तो राइट आंसर होगा विश्व राय चौधरी के द्वारा इस बुक को लिखा गया है। ओके, अदर ऑप्शंस देख लेते हैं। श्री अय्यर की बुक आई थी who red who painted my lust red, who painted my lust red. Vinay Singh की बुक आई थी bleeding India, bleeding India. Okay, और मिहिर दलाल की बुक जिसे क्या मिला है, पुरस्कार मिला था गाजा प्रॉम पुरस्कार, तो इनकी बुक आई थी big billion startup Flipkart story. Okay, याद रखना।
निम्न में से किस राज्य में तोशेली समृद्धि राष्ट्रीय शिल्प मेला प्रारंभ किया गया है? तो राइट आंसर होगा हमारा यहाँ पर ओडिशा। ओडिशा में ये हथकरघा और हस्तशिल्प को बढ़ावा देने के लिए ये पुरस मेला आयोजित किया जाता है। ओके, याद रखना। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में ग्लोबल इंटरनेट स्पीड इंडेक्स में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा क्या, कतर। कतर इस लिस्ट में रहा है पहले स्थान पर। तो देखिए कतर में जो इसकी स्पीड है इंटरनेट की ये कितनी रही भाई? तो कतर में रही है 178 एमबीपीएस, ठीक है, स्पीड के साथ कतर रहा है इस लिस्ट में टॉप पर। ओके, और भारत का स्थान क्या रहा इसमें? अगर मोबाइल इंटरनेट पर देखा जाए तो भारत का स्थान 139 कंट्रीज में रहा है, 129 कितना रहा है 129। और ब्रॉडबैंड स्पीड अगर देखी जाए तो ब्रॉडबैंड स्पीड में जो थाईलैंड है ये क्या रहा है, टॉप पर रहा है। थाईलैंड टॉप पर रहा है ब्रॉडबैंड स्पीड में, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। इसमें टॉप पर कौन रहा, कतर रहा है। और भारत की जो कंडीशन है वो क्या रही है, 129 रही है 139 कंट्रीज में। ओके, याद रखना। हाल ही में 25 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार विभिन्न बालक बालिकाओं को वितरित किए जाएंगे। इन पुरस्कारों का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ छियानवे से केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? स्मृति ईरानी। ठीक है, केंद्रीय बाल विकास और महिला मंत्रालय के द्वारा इसे दिया जा रहा है। इस वर्ष 2021 में 32 बालक बालिकाओं को दिया गया जिनकी आयु क्या होती है, 18 वर्ष से कम होती है, और उनके द्वारा किए गए बहादुरी और सराहनीय कार्यों के लिए उन्हें सम्मानित किया जाता है। तो ये याद रखेंगे आप। नेक्स्ट है, हाल ही में देश का पहला गैस से इथेनॉल संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो राइट आंसर होगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के चंद्रपुर में स्थापित किया जाएगा स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा क्या गैस से इथेनॉल बनाने वाला संयंत्र। ओके, और जो बायोफ्यूल पॉलिसी है 2018 उसके तहत इसे स्थापित किया जाएगा। सेल के अध्यक्ष कौन बनी है हाल ही में? पहली महिला अध्यक्ष तो सोमा मंडल बनी है, steel authority of India. Next देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस राज्य का स्थापना दिवस 24 जनवरी 2021 को मनाया गया? तो राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का इकहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया। उसकी थीम क्या रखी गई? थीम थी self reliant Uttar Pradesh, women youth farmers development of all honour to all. Okay, सबका विकास सबका सम्मान, ये इसकी थीम रही, तो याद रखना। हाल ही में 24 जनवरी 2021 को सृष्टि गोस्वामी को निम्न में से किस राज्य की एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बनाया गया? राष्ट्रीय बालिका दिवस पर सृष्टि गोस्वामी को उत्तराखंड में एक दिन के लिए सीएम बनाया गया था। कौन है उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के सीएम? तो ये है त्रिवेंद्र सिंह रावत।
हाल ही में परमाणु हथियार पर प्रतिबंध लगाने के लिए पहली संधि निम्न में से किसके तहत लागू की गई? देखिए भाई, यूएन पहले भी परमाणु संधियां लागू हैं, लेकिन यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये पहली बार लीगली बाइंडिंग रहेगी इस पर। ओके, मतलब लीगली आपको इसको लागू करना पड़ेगा। तो ये संधि किसने लेकर आया है? यूनाइटेड नेशन के द्वारा। हालांकि जो परमाणु हथियार संपन्न देश हैं वो इसमें इंटरेस्टेड नहीं है और किसी ने भी इससे अभी क्या नहीं करा है, साइन नहीं किया, ना ही सहमति जताई है। तो याद रखना ये। हाल ही में निम्न में से कौन सा देश फिर से पेरिस जलवायु समझौते में शामिल हो गया है? तो राइट आंसर होगा अमेरिका। डोनाल्ड ट्रंप ने डब्ल्यू एच ओ से, पेरिस शांति समझौते से, ओपन स्काई ट्रीटी से अमेरिका को अलग कर दिया था। और जो जो बाइडन आए हैं तो ये दोबारा डब्ल्यू एच ओ के भी मेंबर बन गए हैं। ओके, डब्ल्यू एच ओ के भी इन्होंने बोला अमेरिका मेंबर बनेगा, ओपन स्काई ट्रीटी में भी अमेरिका शामिल होगा और जलवायु पेरिस समझौते में भी अमेरिका वापस आएगा। ओके, याद रखना। हाल ही में पश्चिम बंगाल के निम्न में से किस उत्पाद को जीआई टैग दिया गया? हाल ही की बात हो रही है तो सुंदरबन में, में पाई जाने वाली जो शहद है, प्राकृतिक शहद, उसे मिला है जीआई टैग। ओके, इससे पहले पश्चिम बंगाल की दार्जिलिंग टी, पश्चिम बंगाल का आम और लेदर गुड्स को भी जीआई टैग दिए जा चुके हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में 4 फरवरी 2021 को हिंद महासागर क्षेत्र के रक्षा मंत्रियों के सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो राइट आंसर होगा भारत। भारत सरकार के द्वारा 1 से 7 फरवरी के मध्य बेंगलुरु में आयोजित किया जाएगा रक्षा एक्सपो एरो इंडिया 2021 और इसी के एक भाग के रूप में 4 फरवरी को हिंद महासागर क्षेत्र के जो देश हैं श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, ओके, जो ये देश है इनके रक्षा मंत्रियों की एक बैठक होगी। और इसकी थीम क्या रखी गई? तो थीम होगी enhanced peace security cooperation in the Indian Ocean. Important है, कौन है हमारे रक्षा मंत्री? रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। ओके, और इसी के लिए जो रक्षा मंत्रालय इसने एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया है एरो इंडिया, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस निम्न में से कब मनाया जाता है? तो 25 जनवरी 1950 को केंद्रीय में क्या हुई थी, निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी और तभी से प्रतिवर्ष 25 जनवरी को मनाया जाता है नेशनल वोटर्स डे। ओके, याद रखना इसकी थीम क्या थी, making our voters empowered, vigilant, share and informed. Okay, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की पुलिस अकादमी को प्रशिक्षण के लिए गृह मंत्रालय द्वारा सर्वश्रेष्ठ संस्थान का दर्जा दिया गया है? तो राइट आंसर होगा राजस्थान पुलिस अकादमी को दिया गया है प्रशिक्षण के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षण संस्थान का दर्जा। हाल ही में देश का सबसे बड़ा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये गुजरात में किया जाएगा। देश का सबसे बड़ा multi modal logistic park Adani group के द्वारा। नेक्स्ट गांधीनगर गुजरात के बारे में देख लेते हैं। ये रहा मैप में गुजरात, कैपिटल है गांधीनगर, मुख्यमंत्री विजय रूपाणी, गवर्नर है आचार्य देवव्रत। ओके, सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य अगर पूछा जाए तो गुजरात और दक्षिण भारत में अगर पूछा जाए तो आंध्र प्रदेश होगा। काकरापारा एटॉमिक पावर प्लांट कहाँ पर मिलेगा? गुजरात में। देश की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी बड़ोदरा में।
सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन बने हैं हाल ही में? तो नरेंद्र मोदी बने। पहले दूसरे प्रधानमंत्री, पहले बनने से पहले मोरारजी देसाई। ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम फ्रूट कर दिया गया। इनके सीएम जो है गुजरात के विजय रूपाणी द्वारा। देश का पहला समुद्री संग्रहालय लोथल गुजरात में बना है। भारत का पहला डायनासोर पार्क व म्यूजियम ये महिसागर जिला गुजरात। करुणा अभियान पक्षियों के लिए 2021 जनवरी में प्रारंभ किया गया था गुजरात सरकार के द्वारा। विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर जामनगर गुजरात में रिलायंस समूह द्वारा बनाया जाएगा। देश का पहला प्रवासी सेल सूरत में स्थापित किया गया है। सिल्क सिटी या डायमंड सिटी सूरत को कहा जाता है। देश की पहली लिथियम रिफाइनरी गुजरात में स्थापित की जाएगी। फायर सेफ्टी के लिए online approval portal, fire safety complaint portal किसने प्रारंभ किया? गुजरात सरकार ने। दुनिया का सबसे बड़ा हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा पार्क कच्छ में, जिसकी क्षमता तीस हजार मेगावाट होगी, स्थापित किया जा रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा खिलौना संग्रहालय गुजरात में बनाया जाएगा। शहद परीक्षण प्रयोगशाला आनंद जिला गुजरात में स्थापित की गई है। तो ये गुजरात से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, याद रखना। हाल ही में चर्चा में रहा स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन निम्न में से किसके द्वारा विकसित किया गया? तो राइट आंसर होगा डीआरडीओ। डीआरडीओ के द्वारा एक स्मार्ट जो एयरफील्ड है वेपन यहाँ स्थापित किया गया है इस हॉक के, ठीक है, जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है उसके हॉक आई टू जो ये विमान है इसमें से इनबिल्ड करके इसका सफल परीक्षण किया गया है। ओके, याद रखिएगा किसने निर्मित किया था उसे? डीआरडीओ ने निर्मित किया है और इसका जो परीक्षण है वो किसने किया? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? यह पहली बार किस वर्ष मनाया, मनाना प्रारंभ किया गया था? तो पहली बार जो हमारा केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय उसके द्वारा 2008 में से मनाया गया था राष्ट्रीय बालिका दिवस को, और इसको 2021 में मनाया गया है 24 जनवरी को। 24 जनवरी से ही ये मनाया जा रहा है। ओके, बालिकाओं के प्रति एक सकारात्मक सोच विकसित करने के लिए। हाल ही में जारी ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट, यहाँ पर मिस्टेक हो गई है, रिस्क रिपोर्ट 2021 निम्न में से किस संगठन के द्वारा जारी की जाती है? तो राइट आंसर होगा world economic forum. World economic forum विश्व आर्थिक मंच, जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा स्विट्जरलैंड में, और इसकी अभी हाल ही में क्या हुई है, 24 से लेके 26 जनवरी के मध्य इसकी वर्चुअल बैठक आयोजित की गई थी, जिसे क्या कहा गया, दावोस 2020, दावोस एजेंडा 2020 वर्चुअली आयोजित की गई, जिसमें प्रधानमंत्री मोदी ने भी अपना संबोधन दिया था। ओके, और इसकी 50वीं जो बैठक है पहली बार स्विट्जरलैंड के बाहर होगी, मतलब यूरोप के बाहर होगी, कहाँ पर? एशिया में। एशिया में कहाँ पर 50वीं बैठक होगी? तो सिंगापुर में इसकी बैठक होगी फरवरी 2021 में। ओके, डेट अभी क्लियर नहीं है, लेकिन इसका आयोजन सिंगापुर में किया जाएगा, तो ये भी आप याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट।
वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की वर्चुअल बैठक दावोस एजेंडा 2021 25 से, मैंने डेट गलत बोल दी थी, 25 से 29 जनवरी के मध्य आयोजित होगी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के संस्थापक और कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? क्लाउस श्वाब है। मुख्यालय आपको मिलेगा कॉलोन स्विट्जरलैंड में, और इसकी पचासवीं बैठक कहाँ होगी? एशिया में पहली बार होगी, सिंगापुर में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री बागायत मिशन प्रारंभ किया है? तो गुजरात सरकार के द्वारा बागवानी को बढ़ावा देने के लिए, इससे जुड़े किसानों की आय को दुगना करने के लिए ये बागवानी अभियान प्रारंभ किया गया है। कौन है यहाँ के मुख्यमंत्री? विजय रूपाणी है, इन्हीं के द्वारा से लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस राज्य में देश का सबसे लंबा रोड आर्च ब्रिज का उद्घाटन किया गया है? तो राइट आंसर होगा मेघालय के पूर्वी खासी जिले में इस रोड आर्च ब्रिज का निर्माण किया गया है। देश का सबसे लंबा रोड आर्च ब्रिज है, कितना है? 160 मीटर इसकी लंबाई है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में पाई जाने वाली गुच्छी मशरूम को जीआई टैग दिया गया है? तो जम्मू कश्मीर में पाई जाती है गुच्छी मशरूम, और नीति आयोग के जो सीईओ अमिताभ कांत, उनके द्वारा इस पर ट्वीट किया गया था कि बीस हजार से तीस हजार किलोग्राम बिकती है ये गुच्छी मशरूम। हार्ट के पेशेंट के लिए ये बहुत ज़्यादा लाभकारी होती है। ओके, याद रखिएगा। भारतीय Railway ने हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा है? तो राइट आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पर नेताजी एक्सप्रेस इसका नाम कर दिया गया है। क्लियर है। कर्नाटक के हैं ये महादेवप्पा मैलेरा, इनके नाम पर किसका नाम, जो कर्नाटक का हुबली रेलवे स्टेशन है उसका नाम रखा गया है महादेवप्पा मैलारा नाम। सिद्धार्थ नगर, ये जो नौगढ़ रेलवे स्टेशन था उसका नाम क्या कर दिया गया है? सिद्धार्थ नगर रेलवे स्टेशन। और कर्नाटक के हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर कर दिया गया है श्री सिद्धरूढ़ा स्वामी जी रेलवे स्टेशन। तो ये भी आप याद रखेंगे। हाल ही में राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो राजस्थान के हैं ये वीरेंद्र सिंह राठौर, इन्होंने पीएचडी की है भाई, ठीक है, किस पर? सड़क सुरक्षा विषय पर, और ये पीएचडी करने वाले देश के पहले व्यक्ति हैं सड़क सुरक्षा पर, और इन्हें दिया गया है सड़क सुरक्षा पुरस्कार 2021। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। रोहिणी गोडबोले, रोहिणी गोडबोले कौन है? तो भाई ये इन्हें दिया गया है फ्रांस और भारत के संबंधों को बढ़ावा देने के लिए फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान। के पलानी, इन्हें दिया गया है war time gallantry award. Okay, Ranjit Singh Disale, इन्हें मिला है ग्लोबल टीचर प्राइज से ये सम्मानित किए गए हैं, रंजीत सिंह डिसाले, महाराष्ट्र। हाल ही में Manohar Parrikar of the record नामक बुक के लेखक कौन है? तो ये पत्रकार है वामन सुभा प्रभु, इनके द्वारा इस बुक को लिखा गया और गोवा के सीएम कौन है? प्रमोद सावंत के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। कौन थे मनोहर पारिकर? ये हमारे पूर्व रक्षा मंत्री थे। ओके, विनय कुमार सिंह, इनकी बुक आई थी ब्लीडिंग इंडिया। ओके, याद रखिएगा। वजाहत हबीबुल्ला, इनकी बुक क्या आई थी? My My tenure with Rajiv Gandhi triumphs and tragedy. Okay, तो उन्हें भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में आयुष मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार निम्न में से किसे सौंपा गया है? तो राइट आंसर होगा पीयू, ये बन गए हैं किरण रिजिजू। ठीक है, आयुष मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार इन्हें दिया गया। कौन थे आयुष मंत्रालय के मंत्री? तो यशोपद नाइक थे और एक सड़क दुर्घटना में इनका एक्सीडेंट हो गया जिसमें इनकी जो वाइफ थी वो एक्सपायर हो गई और ये गंभीर रूप से घायल हैं। ओके, इसलिए अतिरिक्त प्रभार किसे दे दिया गया? केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू को। ओके, उपभोक्ता जो मंत्रालय है उसका जो खाद्य एवं प्रसंस्करण मंत्रालय जो है उसका अतिरिक्त प्रभार पीयूष गोयल को दिया गया। और ये कौन है हमारे? रेल मंत्री है नरेंद्र सिंह तोमर। ये क्या थे हमारे? ये थे हमारे पंचायती राज्य मंत्री और इन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया गया था हरसिमरत कौर के बाद कृषि मंत्रालय का। ओके, तो ये कृषि मंत्री भी बन गए थे। और स्मृति ईरानी कौन है वर्तमान में हमारी? तो ये है हमारी महिला एवं बाल विकास मंत्री और केंद्रीय कपड़ा मंत्री। तो ये भी आप याद रखेंगे। हाल ही में उत्तर प्रदेश के निम्न में से किस शहर में पहली बार स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया? तो उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में पहली बार स्ट्रॉबेरी के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए और उससे जुड़े हुए किसानों की आय में वृद्धि करने के लिए स्ट्रॉबेरी महोत्सव को बढ़ा प्रारंभ किया और लॉन्च किया किसने? उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा। ओके, और कानपुर क्यों? कानपुर अभी चर्चा में था, यहाँ पर देश का सबसे बड़ा लेदर पार्क क्या किया जाएगा, निर्मित किया जा रहा है और इसके लिए केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय के द्वारा इसे मंजूरी दे दी गई है। पीलीभीत, पीलीभीत अभ्यारण्य जो है टाइगर रिजर्व, इसने अपने यहाँ जो टाइगर है उनकी संख्या को क्या कर लिया, दुगना कर लिया है और इसे टी एक्स टू पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ग्रेटर नोएडा, ये इससे ग्रेटर नोएडा हवाई अड्डा जो जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसको क्या नाम दिया गया, नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो ये भी चर्चा में था अभी। ओके, याद रखना। उत्तर प्रदेश, तो ये रहा मैप में उत्तर प्रदेश, राजधानी लखनऊ है, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है और chief justice of Allahabad high court है गोविंद माथुर। कौन है? गोविंद माथुर। जानवरों का पहला डीएनए बैंक बरेली में मिलेगा, देश का पहला हाथी अस्पताल उत्तर प्रदेश में मिलेगा। गोरखपुर टेराकोटा को 2020 में जीआई टैग मिला था। गौतम बुद्ध नगर सबसे बड़ी फिल्म सिटी बनाई जा रही है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। फिल्म सिटी से याद रखना, हरियाणा सरकार भी एक फिल्म सिटी बनाने की घोषणा कर चुकी है। दिव्यांग शादी प्रोत्साहन योजना उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लाई गई है। विश्वकर्मा सम्मान योजना उत्तर प्रदेश सरकार 2021 में प्रारंभ की। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के क्रियान्वयन में प्रथम स्थान पर उत्तर प्रदेश रहा देश में। मुख्यमंत्री माटी कला योजना उत्तर प्रदेश सरकार ने लॉन्च की है। शादी अनुदान योजना प्रारंभ की गई। सिख गुरुओं के इतिहास को स्कूल के पाठ्यक्रम में शामिल करने की घोषणा की गई है। जेवर ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बदलकर नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया है। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का लोगो यूपी का राजकीय पक्षी सारस को बनाया गया है। बीसी सखी योजना प्रारंभ की थी महिलाओं को बैंकिंग क्षेत्र से जोड़ने के लिए। मेगा चमड़ा पार्क कानपुर में स्थापित किया जाएगा। वरासत अभियान ग्रामीण क्षेत्रों में जमीन संबंधी विवादों के निपटारे के लिए प्रारंभ किया गया। तो ये इतने पॉइंट आप उत्तर प्रदेश से याद रखिएगा।
हाल ही में डीआरडीओ और निम्न में से किस मंत्रालय के मध्य भू खतरा प्रबंधन सहयोग करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर सड़क परिवहन मंत्रालय के द्वारा जो सड़कों का निर्माण होता है तो उसमें अब डीआरडीओ टेक्नोलॉजी के माध्यम से सड़कों के निर्माण में सहयोग करेगा। भूकंप रहित सड़कों को बनाना और टेक्निकली जो सड़कें निर्मित की जाएंगी उनकी क्वालिटी क्या होगी, अच्छे स्तर की होगी, तो ये भी आप याद रखिएगा। हाल ही में भारत और निम्न में से किस देश के मध्य सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता किया गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा किसके साथ ये समझौता हुआ है, भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य। ओके, याद रखिएगा। ये रहा मैप में उज्बेकिस्तान, कैपिटल क्या है इसकी, ताशकंद है। ओके, और इसकी सीमा किससे लगती है, यहाँ पर अरल सी से लगती है। और ये भी क्या है, लैंड लॉक्ड कंट्री है। क्यों? क्योंकि इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सीमा से नहीं लगती है। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किसने गाजप्रॉम ब्रिलियंसी पुरस्कार 2021 जीता है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर निहाल सरीन। शतरंज के खिलाड़ी है निहाल सरीन और इन्हें रसिया जो है, रसिया में जो आपका चेस है इसको बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया जाता है, तो इन्हें रसिया की एक कंपनी है गाजप्रॉम गैस की कंपनी, उन्होंने इन्हें ये अवार्ड दिया है। ओके, याद रखना। डॉक्टर सेला केनी, इन्हें फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया था। हेमंत कुमार, इन्हें DRDO scientist of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और अमित केसरवानी, इन्हें APJ Abdul Kalam scientist of the year award से सम्मानित किया गया था। तो सभी को याद रखना। ओके फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आ रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आप हमें सभी Social Media प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। ओके, चलिए पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है हमारा जल प्रबंधन सूचकांक नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है। याद रखिएगा यहाँ पर नीति आयोग द्वारा जो जो इंपॉर्टेंट सूचकांक है वो दिए जा रहे हैं। 2020 में इसमें शीर्ष पर कौन सा राज्य रहा था? गुजरात। निर्यात तैयारी सूचकांक 2020 में तो टॉप पर कौन रहा? Gujarat. Education quality, school education quality index 2020 top पर कौन रहा? केरल। स्वास्थ्य सूचकांक 2020 टॉप पर कौन रहा? केरल। इनोवेशन इंडेक्स 2021 बड़े राज्यों में कर्नाटक टॉप पर रहा। नॉर्थ ईस्ट और पर्वतीय राज्यों में हिमाचल प्रदेश टॉप पर रहा। यूनियन टेरिटरी और सिटी स्टेट में दिल्ली टॉप पर रहा। Okay, DG box digital asset management platform NITI Aayog द्वारा लॉन्च किया गया। हैदराबाद के नेहरू जूलॉजिकल पार्क को पहली बार आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है। नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मार्क रूट के साथ पूरे मंत्रिमंडल ने इस्तीफा दे दिया। इसका कारण रहा चाइल्ड केयर सब्सिडी घोटाला। ओके, नीदरलैंड में भारत के राजदूत कौन है? प्रदीप कुमार रावत हैं। और ये क्वेश्चन आ चुका है एमपीपीएससी का जो जेल प्रहरी का एग्जाम हुआ है नवंबर दिसंबर में मध्य प्रदेश में, उसमें। दुनिया का पहला तैरता हुआ डेयरी फार्म नीदरलैंड में प्रारंभ हुआ है। समलैंगिक विवाह को कानूनी मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश नीदरलैंड है, जबकि एशिया में पहला देश ताइवान है। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रशिक्षु प्रोत्साहन योजना प्रारंभ की गई है। हाल ही में राजस्थान रॉयल्स टीम के नए कप्तान संजू सैमसन को नियुक्त किया गया है। पहले कौन थे? स्टीव स्मिथ थे ऑस्ट्रेलिया के। हाल ही में गुजरात राज्य ने ड्रैगन फ्रूट नाम जो क्या दे दिया है, कमलम दे दिया है, या विश्व में सबसे ज्यादा इसका उत्पादन कौन करता है, ड्रैगन फ्रूट का वियतनाम करता है। और गुजरात ने इसका नाम इसलिए दिया है क्योंकि ये किसके नाम की तरह लग रहा था, चाइना के फ्रूट की तरह समझते थे लोग, ओके, इसलिए उन्होंने इसको देशी नाम दे दिया कमलम। प्रवासी श्रमिकों के लिए श्रम शक्ति पोर्टल श्रम साथी लॉन्च किसने किया? केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के द्वारा गोवा में लॉन्च किया गया। 20 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत उत्तर प्रदेश को 1.6 लाख लाभार्थियों के लिए कितने करोड़ की है वित्तीय सहायता दी गई है? दो हज़ार छह सौ इक्यानवे करोड़ की। खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया और अल्टीमेट खो खो में खिलाड़ियों के लिए पहली बार वैज्ञानिक प्रशिक्षण की शुरुआत केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा फरीदाबाद में राष्ट्रीय शिविर में की गई है। वायुसेना अकादमी 19 जनवरी 2021 को अपनी स्वर्ण जयंती मना रही है, पचासवीं मनाई गई। भारतीय वायुसेना का मुख्यालय कहाँ पर है? डिंडीगुल तेलंगाना में है। भारत में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी 2020-21 32 साल के बाद द गाबा के मैदान पर ऑस्ट्रेलिया के नाबाद रहने के बाद ये रिकॉर्ड भारत ने तोड़ा है, क्योंकि 32 साल से कौन नाबाद था इस द गाबा स्टेडियम पर, तो ये थी ऑस्ट्रेलिया, और भारत ने अब इसे यहाँ हरा दिया है। इसका नाम क्या है वैसे? ब्रिस्बेन क्रिकेट स्टेडियम है, ओके। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी 2021 को केंद्रीय कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने निर्वाचन आयोग के ओर से डिजिटल मतदाता आईडी कार्ड को लॉन्च किया है। मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना गुजरात सरकार के द्वारा प्रारंभ की गई। आरबीएल बैंक के एमडी सीईओ पुनः विश्ववीर आहूजा को नियुक्त किया गया है। सुबोध कुमार जायसवाल सीआईएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने हैं। भारत और फ्रांस के मध्य वायुसेना अभ्यास एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट 2021 का आयोजन जोधपुर में किया गया 20 से 24 जनवरी 2021 के मध्य। वर्ष 2024 के समर ओलंपिक का आयोजन पेरिस में होगा। इसमें skateboarding, break dance, sport climbing, surfing, surfing नए खेलों को शामिल किया जाएगा। UNESCO financial action task force, देखिए यूनेस्को का, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का, ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन का, इन तीनों का हेडक्वार्टर जो है आपको कहाँ मिलेगा? पेरिस फ्रांस में मिलेगा। Khelo India Zanskar winter sports and youth festival 2021 का आयोजन लद्दाख में प्रारंभ हुआ, कब से? 18 जनवरी से। पहली बार आइस क्लाइंबिंग फेस्टिवल लेह के नुब्रा वैली में आयोजित किया गया। Khelo India ice hockey tournament Ladakh के कारगिल जिले में प्रारंभ हुई। तीनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके, क्योंकि ये लद्दाख और जम्मू कश्मीर में स्पेशली आयोजित किए जा रहे हैं और खेलो इंडिया के तहत ही इनका आयोजन किया जा रहा है। Doing business index world bank के द्वारा जारी किया जाता है ये इंडेक्स, ओके। टॉप पर कौन रहा इसमें? न्यूजीलैंड और भारत का स्थान क्या है? तिरसठवां रहा है। यूनाइटेड नेशन के द्वारा ग्लोबल माइग्रेशन रिपोर्ट 2020 जारी की गई है। प्रवासियों की संख्या के मामले में विश्व में प्रथम स्थान पर भारत है, 18 मिलियन प्रवासी हैं विश्व में भारत के। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी किया जाता है और टॉप पर रहा है 2020 में नॉर्वे और भारत का इसमें स्थान है एक सौ बयालीसवां।
हाल ही में बाल मजदूरी को समाप्त करने के लिए फेयर शेयर फॉर चिल्ड्रंस अभियान कैलाश सत्यार्थी के द्वारा प्रारंभ किया गया है। कौन है कैलाश सत्यार्थी भाई? ये भारत के पहले व्यक्ति जिन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार मिला है 2014 में मलाला यूसुफजई के साथ। इनकी एक बुक भी लॉन्च की गई थी, उसका नाम था कोविड नाइन्टीन सभ्यता और समाधान का संकट। ओके, संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्यों को एक महत्वपूर्ण लक्ष्य में बाल मजदूरी को वर्ष 2025 तक पूरा, पूरी तरीके से समाप्त करना है, ये भी याद रखना। हाल ही में वर्ष 2020 का capital business book prize big billion startup the untold story को मिला है। इसके लेखक कौन है? मिहिर दलाल हैं। ओके, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में शीर्ष पर जापान रहा, भारत का स्थान इसमें 85 रहा है। ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 में शीर्ष स्थान पर न्यूजीलैंड रहा है और भारत का स्थान 111 रहा है। हाल ही में the law of emergency powers comparative common law perspective book को किसने लिखा है? डॉक्टर अभिषेक सिंघवी और प्रोफेसर खगेश गौतम के द्वारा लिखा गया है। अमेरिका के पहले अश्वेत रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन हैं। हाल ही में जारी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में टॉप पर यूएसए रहा है, जबकि भारत का स्थान चौथा था इसमें ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा सोलहवीं वैश्विक जोखिम रिपोर्ट 2021 जारी की गई। ये रिपोर्ट कब से जारी की जा रही है? 1971 से। हाल ही में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने राशन आपूर्ति और वितरण के लिए मोबाइल वितरण इकाइयों को हरी झंडी दिखाई है। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा नागपुर स्थित गोड़ेवारा चिड़ियाघर का नाम बदलकर बाल ठाकरे चिड़ियाघर रखा गया है। जकार्ता में आसियान सचिवालय में भारत के राजदूत जयंत खोबरगड़े को नियुक्त किया गया है। जम्मू कश्मीर में प्रस्तावित चटरगला सुरंग कठुआ जिले के डोडा जिले से जोड़ेगी। ओके, ये अभी प्रस्तावित है। हाल ही में तेलंगाना सरकार के द्वारा मिनी हब नामक पैथोलॉजी ऐप को, लैब को लॉन्च किया गया है। हाल ही में गूगल ने फिटनेस उपकरण बनाने वाली कंपनी फिटबिट कंपनी का अधिग्रहण किया है। हाल ही में एक्सिस बैंक के द्वारा स्वास्थ्य कल्याण सुविधाओं से युक्त ऑरा क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया है। हाल ही में सेबी के द्वारा एचडीएफसी बैंक पर एक करोड़ रुपए का, दस करोड़ रुपए का जुर्माना प्रबंधन खामियों के तहत लगाया गया है। Indian farmers fertilisers cooperative limited IFFCO IFFCO विश्व की 300 सहकारी समितियों की सूची में शीर्ष पर रखा गया। इफ्को की स्थापना कब हुई थी? 67 में। वर्तमान में इसके एमडी और सीईओ कौन है? यूएस अवस्थी हैं। चेयरमैन कौन है? बीएस नाकाई हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा 18वीं तेजपुर यूनिवर्सिटी दीक्षांत समारोह को संबोधित किया गया। ये तेजपुर यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? असम में है। ओके, याद रखना। और बहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2021 की परेड की सुरक्षा में विश्व प्रसिद्ध क्रैक के नाइन, ये भाई डॉग की एक टीम होती है ना, डॉग जो होते हैं, crack K nine quick response team महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। यह आईटीबीपी के अंतर्गत आती है। अंडमान निकोबार में संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच थल सेना, जल सेना, वायु सेना और भारतीय तट रक्षा बल मिलकर आयोजित करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। इसकी थीम क्या थी?
24 जनवरी को हम राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाते हैं। Recover and revitalised education for the COVID nineteen generation. हाल ही में आइस हॉकी इंडिया एसोसिएशन के द्वारा जम्मू कश्मीर के बारामूला में दसवीं राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया। इसकी विजेता कौन बनी? आईटीबीपी की टीम बनी है। हाल ही में भारतीय गणितज्ञ प्रोफेसर निखिल श्रीवास्तव ने माइकल एंड शीला हेड पुरस्कार 2021 जीता है। माइकल एंड शीला हेड पुरस्कार। ओके, अभ्युदय मुफ्त कोचिंग सुविधा उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के बच्चों के लिए प्रारंभ की गई है। हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा सभी सार्वजनिक यात्री वाहनों पर जीपीएस और पैनिक बटन अनिवार्य कर दिया गया है। पंजाब सरकार के द्वारा कम आय वाले परिवारों की बेटियों की शादी के लिए सगुन नामक योजना प्रारंभ की गई, जिसका उद्देश्य है बाल विवाह को रोकना। पुर्तगाल के फिर से राष्ट्रपति कौन बन गए? मार्सेलो रेबेलो डी सोसा बन गए हैं। पुर्तगाल की कैपिटल क्या है? Lisbon. Okay, India 2030 the rise of Rajasic nation book के लेखक गौतम चिकरमाने द्वारा लिखी गई है, यही इसके लेखक हैं। 32 बच्चों को 2021 में प्रधानमंत्री नेशनल चिल्ड्रन अवार्ड 2021 से सम्मानित किया जाएगा। देश का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क असम में नितिन गडकरी के द्वारा आधारशिला रखी गई थी अक्टूबर 2020 में। ठीक है, पहला लॉजिस्टिक पार्क की बात आएगी तो आप असम लगाएंगे और सबसे बड़े लॉजिस्टिक पार्क की बात आएगी तो आप गुजरात लगाएंगे। ओके, पहला CN terminal, CNG terminal Gujarat में स्थापित किया जाएगा, भावनगर में। अरुणाचल प्रदेश के पंपपुर पार जिला में, पापुम पार जिला में वेंडेनियम धातु की खोज की गई है। और लिथियम कहाँ मिला है? कर्नाटक में मिला है। हाल ही में श्याम श्रीनिवासन को business standard of the year 2019-20 पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये फेडरल बैंक के एमडी सीईओ हैं। कहाँ पर है इसका मुख्यालय? कोच्चि में है। पंडित सतीश व्यास को तानसेन पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है राष्ट्रीय तानसेन सम्मान पुरस्कार। नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार से रवि गायकवाड़ को सम्मानित किया गया है। 23 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा विक्टोरिया मेमोरियल में नेताजी की 125वीं जयंती पर डाक टिकट जारी किया गया। नेताजी के पत्र नामक पुस्तक रिलीज की गई तथा निर्भीक सुभाष नामक प्रदर्शनी भी लगाई गई है। हाल ही में भारतीय Railway के दक्षिण पूर्व मध्य Railway जोन ने सबसे लंबी मालगाड़ी का संचालन करके नया रिकॉर्ड बनाया है। मालगाड़ी की लंबाई कितनी थी? 3.5 किलोमीटर थी, जबकि 224 मीटर लंबी रेलगाड़ी चलाई गई। ठीक है, और कहाँ से? भिलाई से कोरबा छत्तीसगढ़ में ये चलाई गई है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में notified domestic systematically important bank DSIBs RBI द्वारा चुनी गई है। कौन कौन को माना गया है ये बैंक? तो एसबीआई, एचडीएफसी, आईसीसी बैंक को चुना गया। इस फ्रेमवर्क को 2014 में आरबीआई के द्वारा लागू किया गया था। 21 जनवरी 1971 को मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा को राज्य के रूप में स्वीकार किया गया और 1972 में यह पूर्ण राज्य बन गए थे तीनों। उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस 24 जनवरी को मनाया गया। हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने रेटले हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए पाँच हज़ार दो सौ बयासी करोड़ रुपए के निवेश को मंजूरी दी। यह प्रोजेक्ट जम्मू कश्मीर में किस पर? चिनाब नदी पर बनाया जाएगा। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा पहली बार prohibition of nuclear weapon treaty को 22 जनवरी 2021 से कानूनी रूप से बाध्य बनाया गया है। हाल ही में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी के द्वारा राशन आपूर्ति के लिए मोबाइल वितरण इकाइयों को हरी झंडी दिखाई गई है। ओके फ्रेंड्स, तो ये था आज का हमारा जनवरी फोर्थ वीक का current affairs. Okay, I hope आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और पसंद आया है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके अपना सपोर्ट हमें ज़रूर दें। Okay friends, thanks for watching and take care.